नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका blackboard में। दोस्तों आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में हम आपके लिए ट्रिक लेकर आए हैं वर्तमान में graho ke upgrah ki sankhya। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही ज़ोरदार ट्रिक है। साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इनसे रिलेटेड प्रश्न, इस टॉपिक से रिलेटेड प्रश्न स्टूडेंट कई बार इन्हें नहीं कर पाते क्योंकि उनके पास कोई सॉलिड ट्रिक नहीं होती है। तो आज का ये वीडियो देखने के बाद मैं आपको गारंटी देता हूँ आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं स्लाइड के ऊपर। दोस्तों दोस्तों आपके बाएं तरफ इधर ग्रह लिखे हैं और दाएं तरफ उपग्रहों की संख्या लिखी है, यानी कि इधर ग्रह लिखे हैं, कौन-कौन से ग्रह हैं। तो सबसे पहला कौन सा ग्रह है? बुध ग्रह। कौन सा ग्रह है? बुध ग्रह। और इसके उपग्रहों की संख्या क्या है दोस्तों, कैसे तैयार करेंगे? बहुत सिंपल है दोस्तों। बुध लिखा क्या है? बुध। और बुध का मतलब बुध सीधे याद रख लिए, बुद्धू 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 याद रख लीजिए दोस्तों। बुद्धू जैसे कोई लड़का होता है वो बुद्धू होता है, तो हम कहते हैं यार तुम तो एक नंबर के बुद्धू हो, तुम्हारे नंबर कितने आए एग्जाम में? ज़ीरो आए। कितने आए? ज़ीरो आए। तो बस यही समझ लो, ये ट्रिक हो गई। क्या ट्रिक हो गई कि जैसे ही बुद्ध पूछे कि बुध के कितने उपग्रह हैं तो आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए बुध यानी कि बुद्धू, तुम बुद्धू हो तो तुम्हारे ज़ीरो ही मार्क्स आएंगे। सिंपल है, यानी कि बुध के उपग्रहों की संख्या ज़ीरो है। नेक्स्ट लेते हैं दोस्तों शुक्र। और शुक्र के उपग्रहों की संख्या क्या है? ज़ीरो है। कैसे तैयार होगा? सिंपल है दोस्तों, आप ये कहोगे जब आपका दोस्त फेल हो गया, जो बुद्धू था, मतलब बुद्धू तो फेल हो गया, लेकिन आप अपने आप को कहोगे कि शुक्र है मेरे ज़ीरो नहीं आए। क्या कहोगे? शुक्र है, शुक्र है, हे भगवान शुक्र है कि मेरे, मेरे ज़ीरो नहीं आए, यही तो कहोगे। तो एक तरीके से ये भी ट्रिक हो गई शुक्र के लिए। जैसे ही कहीं आएगा आपको कि शुक्र ग्रह के कितने उपग्रह हैं तो आप तुरंत टिक कर दोगे ज़ीरो पे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला क्या है दोस्तों। अगला है पृथ्वी। और पृथ्वी के उपग्रहों की संख्या क्या है? एक है। कैसे तैयार होगा? बहुत सिंपल है दोस्तों, पृथ्वी इकलौती है। पूरा जो हमारा जो ब्रह्मांड है उसमें पृथ्वी इकलौती ऐसी ग्रह है जिस पर मनुष्य पाए जाते हैं, जिस पे जीवन की संभावना है। संभावना क्या है? मतलब जीवन है, ठीक है। तो एक तरीके से इकलौता, एक लौता ग्रह है कौन? पृथ्वी हमारा। तो यहाँ पर भी तो एक है, बस सिंपल है। नेक्स्ट लेते हैं दोस्तों, अगला क्या है? मंगल। और मंगल के कितने उपग्रह हैं? मंगल के उपग्रह हैं दो। तो कैसे तैयार होगा? बहुत आसान है दोस्तों। मंगल आपको पता ही है सोम के बाद आता है, यानी पहले आएगा सोम फिर आएगा मंगल। तो आपको पता है ये दूसरा नंबर है, सेकंड, तो टू, ठीक है, बहुत आसान है। नेक्स्ट लेते हैं दोस्तों बृहस्पति। क्या है? बृहस्पति। तो बृहस्पति के कितने उपग्रह हैं? 79। बहुत ज़्यादा उपग्रह हैं दोस्तों बृहस्पति के, 79, ठीक है। तो कैसे तैयार होगा? बहुत आसान है दोस्तों। बृहस्पति इसको कैसे तैयार करेंगे? बहस, बहस पति, यानी कि पति से बहस। अगर पति से बहस पत्नियां करती हैं तो क्या हो जाता है? सात नो, यानी कि साथ साथ नहीं रहते हैं, साथ नहीं रहते हैं, तब साथ नहीं सोएंगे, साथ नहीं उठे बैठेंगे, साथ नहीं। अगर बहस करोगे, पति पति पत्नियों के बीच में बहस होगी, अगर बहस करती हैं पत्नियां पति से तो क्या हो जाता है, साथ नहीं, साथ नहीं फिर रहते हैं, साथ नहीं रहते हैं, साथ नहीं तो साथ नहीं, नौ हो गया ना। बहुत आसान ट्रिक मैंने आपको बताई है, आपके दिमाग में हमेशा याद रहेगा। ये इस तरह की ट्रिक बहुत ही ज़ोरदार होती हैं और सीधे अटैक करती हैं, इसलिए इफ एंड बट का कोई सवाल नहीं होता। एग्जाम में अगर क्वेश्चन आता है तो आप तुरंत टिक करोगे, समय की बचत होगी, बहुत आसानी से आप MCQ से रिलेटेड प्रश्न करके आओगे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट देखते हैं अगला क्या है, शनि। शनि और शनि के कितने उपग्रह हैं दोस्तों, 82 उपग्रह हैं। तो कैसे तैयार होगा, तो बहुत सिंपल है दोस्तों। शनि, शनि देओल से आपको शनि याद आ जाएगा, शनि देओल याद होगा ना। और शनि देओल क्या बोलते थे, ढाई किलो का हाथ। तो ढाई किलो का हाथ वैसे तो दोस्तों ये क्या है, ये डोले हैं समझ लीजिए एक आदमी के, ऐसे हैं डोले, यही तो हो गए डोले। ये समझो आठ का स्ट्रक्चर हो गया, ऐसे ऐसे ही तो हाथ होता है, आदमी दिखाता है, ये हाथ हो गया हैंड, ठीक है, ये हो गया सनी देओल का हाथ इस टाइप से। तो ये क्या, ये आठ का ही तो स्ट्रक्चर बनना है, तो यहाँ पे एट हो गया। और हाथ कितने होते हैं दोस्तों, यहाँ पर भी तो होगा ऐसे, ठीक है, ये तो कितने हाथ हैं टोटल, वन टू, तो ये क्या हो गया टू, यानी कि एटी टू। तो इस तरीके से दोस्तों आपको शनि का भी तैयार हो जाएगा। तो काफ़ी इजी है दोस्तों, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, अरुण। अरुण के कितने हैं, सत्ताईस, और वरुण के कितने हैं, चौबीस। तो दोस्तों लास्ट में अरुण वरुण एक साथ ही हम लोग बोलते हैं, अरुण वरुण एक जैसे नाम भी हैं दोनों के, ठीक है। तो आपको इसमें वरुण याद रखना है, वरुण के कितने हैं, वरुण के चौदह हैं, और चौदह को दो से मल्टीप्लाई किया कितना हुआ, अट्ठाईस, और यहाँ अट्ठाईस से एक घटा दिया तो हो गया सत्ताईस, ठीक है। बस ये याद रखो। तो पहले वरुण याद रखना है, बस ये याद रखो। वरुण याद रखोगे तो फोर्टीन इंटू टू अट्ठाईस और एक घटा दिया सत्ताईस, तो इतना अरुण का हो गया। तो दोस्तों इस ट्रिक से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। उपग्रह, graho ke upgrah से रिलेटेड जब भी प्रश्न आएगा आप धमाकेदार तरह से करके आओगे। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है कि नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है, क्या स्थित है? ऑप्शन आपके सामने है, ए विंध्य पर्वत, बी अरावली पहाड़ियाँ, सी सतपुड़ा श्रेणियाँ और डी राजमहल की पहाड़ियाँ। तो जो इसमें से राइट आंसर होगा दोस्तों आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइए।